और उसका बोलने का तरीका इतना इतना जो अजीब सी भाषा है वो तो मुझसे तो नहीं बोली जाएगी। जो यूनियन के साथ जुड़े हुए लोग हैं उनको ये बात बुरी लग जाए, कहाँ कहाँ किस किस तरह से ये जो आंदोलन है ये गुमराह हुआ। टोटल हर स्थान पर राजनीति हो रही है, अन्याय का सर्वत्र पहरा है और इस देश के अंदर बार बार ऐसा हो रहा है कि औरत के साथ भी अन्याय हो रहा था, वो आपके साथ में नहीं जुड़ी हुई है तो आप उसके साथ नहीं खड़े होंगे क्या?
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Hindustan 24 पर और मैं आप सबके साथ विपिन चौधरी। tyagi Samaj के लोगों ने लामबंद होकर shrikant tyagi के समर्थन में 21 अगस्त को noida में एक बड़ी महापंचायत का आयोजन किया और सबसे बड़ी बात यह रही कि इस महापंचायत में भारतीय किसान यूनियन टिकैत ने भी अपना समर्थन दिया। और बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ महंत anand swami जी मौजूद हैं। महंत जी, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपका Hindustan 24 पर।
जी प्रियवर, आपका भी मंदिर में बहुत स्वागत है।
भारतीय किसान यूनियन के Naresh Tikait, Rakesh Tikait का कहना है कि shrikant tyagi और उसके परिवार के साथ गलत हुआ है। अभी ये जो tyagi mahapanchayat हुई है, भारतीय किसान यूनियन टिकैत ने इसमें अपना समर्थन दिया है।
देखिएगा प्रियवर, मैं बात करता हूँ किसान नेता के विषय में। चौधरी चरण सिंह जी किसान नेता थे। अगर उनकी आ, उनकी लिखी किताबों के विषय में बात करें, विदेशों में पढ़ाई जाती हैं। अगर उनकी शैली के विषय में बात करें, सादगी का प्रतीक थे। उनके उनकी अगर पूरी जीवन शैली को आदमी पढ़ता है ना तो एक महापुरुष के दर्शन होते हैं, वो तो है किसान नेता। और अगर हम इस तरह के लोगों के विषय में बात करें, कितने पढ़े लिखे, किस तरह के व्यक्ति वो थे, और अगर इस व्यक्ति के बारे में बात करते हैं तो क्रिकेट में कि भारतीय टीम हार गई है तो बीजेपी वालों ने हरा दी है। और उसका बोलने का तरीका इतना इतना जो अजीब सी भाषा है वो तो मुझसे तो नहीं बोली जाएगी कि वो तो बीजेपी वालों ने हरा दिए, उनका हराने में लाभ था। अब बताओ किस तरह की मूर्खतापूर्ण बात कर रहा है। क्या दूसरे लोग जो इस देश के प्रबुद्ध लोग हैं वो इन चीज़ों को नहीं देख रहे? क्या किसानों की छवि इस तरह की मूर्खतापूर्ण बयानात से खराब नहीं हो रही है कि देखो भाई इस तरह के मूर्ख होते हैं किसान? क्या सभी किसान इस तरह के हैं? मैं भी किसान परिवार से आता हूँ, बचपन से खेती ही की है मैंने अब तक, और हम यहाँ पर आसपास देखें बड़े प्रबुद्ध लोग किसानों के बीच में हैं। और अगर बात करें कि किसानों के हित को लेकर के आंदोलन, पहले किसान आंदोलन नहीं चल रहा था, गुमराह हो रहा था, सभी लोग जानते हैं, भले ही जो यूनियन के साथ जुड़े हुए लोग हैं उनको यह बात बुरी लग जाए, कहाँ कहाँ किस किस तरह से ये जो आंदोलन है ये गुमराह हुआ और किस किस तरह से किसानों की बेइज्जती कराने का इसने काम किया है। और उसके पश्चात में आज की तारीख में इस मामले में कूदने की आवश्यकता नहीं थी। ये किसानों के हित की बात नहीं थी, इसके पीछे भी राजनीति देखी जा रही है। राजनीति वो एक मोहरा बने हुए हैं, उनकी बुद्धि उनकी बुद्धि के स्तर पर मैं कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा, उनकी बुद्धि का कोई स्तर ही नहीं है, उनकी भाषा पर कोई टिप्पणी नहीं करना चाहूंगा और किसानों के हित में वो है ही नहीं। इसलिए अगर वो कोई ऐसा काम कर रहे हैं जो कि बिल्कुल ही न्याय के विरुद्ध है तो वो आश्चर्य की बात नहीं, ऐसे लोगों से ऐसी उम्मीद की जा सकती है।
Naresh Tikait और Rakesh Tikait का कहना है कि यूनियन से सर्व समाज के लोग जुड़े हुए हैं, tyagi Samaj के लोग भी जुड़े हुए हैं, तो यदि tyagi Samaj का कहीं पर उत्पीड़न हो रहा है तो भारतीय किसान यूनियन को तो खड़ा होना पड़ेगा।
मैं फिर वही बात कहूँगा कि यह केवल एक राजनीति है महाराज, यह राजनीति है। मैं फिर से ये कहूँगा कि औरत के साथ भी अन्याय हो रहा था, वो आपके साथ में नहीं जुड़ी हुई है तो आप उसके साथ नहीं खड़े होंगे क्या? आपके साथ वो व्यक्ति जुड़ा हुआ है, जो व्यक्ति अपराधी है, तो आप उसके साथ खड़े हो जाएंगे क्या? मात्र इसलिए कि उसके संगठन के लोग आपके साथ जुड़े हुए हैं। वही तो बात मैं शुरू से कह रहा हूं कि एक आदमी गांव में भी अपराध कर लेता है तो उसको अपनी पार्टी का समझकर उसके साथ में खड़ा हो लिया जाता है। क्या इसी तरह का काम किया जाएगा क्या? न्याय अन्याय की कोई बात नहीं होगी क्या? ये पूर्णतः एक अन्याय की बात है और इस, इस तरह के अन्यायों से समाज को दूर रहना चाहिए और इस तरह के लोगों को दूर रहना चाहिए।
tyagi Samaj की महापंचायत में राष्ट्रीय लोकदल के भी कुछ नेता शामिल हुए।
देखिएगा, यहाँ पर इसको बीजेपी वर्सेज दूसरी पार्टियां, इस तरह का इसको रूप देने की कोशिश की जा रही है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि मामला उत्तर प्रदेश में हुआ है। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि लोगों को मुद्दा चाहिए एक स्थान पर लोगों की भावनाओं को भड़काने का। और मैं फिर से ये बात कहूंगा कि अगर बीजेपी होती विपक्ष में तो बीजेपी भी इसी तरह के काम शायद करती। और ये राजनीति का उसूल बन गया है। जिस जब जब तक हम इन घटिया मुद्दों से बाहर नहीं निकलेंगे ना, तब तक समाज की स्थिति नहीं बदल सकती है। वास्तविक मुद्दों पर, जेन्युइन मुद्दों पर हमें लामबद्ध होना चाहिए सभी को। और आज की तारीख में यह देखकर हाँ भाई ये एंटी बीजेपी लोग हैं और यहाँ पर कुछ आक्रोश है लोगों में, इनको समर्थन दे दो, केवल ये वाली बात है, इसके अलावा और कुछ नहीं है।
चलिए, तो महंत anand swami जी को आपने सुना जी किया है। फिलहाल इस वीडियो में बस इतना ही। अगली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक बने रहिए Hindustan 24 के साथ। नमस्कार।